Royal Challenge Bangalore versus UP Warrior के बीच ये आईपीएल का मैच नंबर 10 है और इस मैच में दो ऐसे प्लेयर बताने वाला हूँ। एक तो ये नए थे तो इनका सिलेक्शन ऐसे ही कम था और मैच भी दो से तीन मैच खेले हैं जिसमें उनको एक से दो ओवर ही मिल रहा था, तो इसलिए परफॉर्म दिखाने का उनको मौका ही नहीं मिला। लेकिन इस मैच में 100% वो चार ओवर भी करेंगे और आपको परफॉर्म भी करके देने वाले हैं, तो ऐसे प्लेयर पे ज़रूर ध्यान रखना। और जो कैप्टन वाइस कैप्टन के जो परफेक्ट चॉइस बनेंगे, जो पहले मैच में काफ़ी हायर सिलेक्शन परसेंटेज था, जैसे कि दीप दीप्ति शर्मा है, तो दीप्ति शर्मा इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन बन सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको कंडीशन देखना ज़रूरी होगा, क्योंकि ये मैच ब्रेबॉर्न क्रिकेट ग्राउंड में मैच होने वाला है और ये मैच बॉलर के फेवर में जा सकती है, क्योंकि आरसीबी इसी ग्राउंड पे अभी तक तीन मैच खेले हैं इस टूर्नामेंट में, तीनों मैच लॉस भी की है और इसी ग्राउंड पे मैच हुआ है। जबकि इस पूरे आईपीएल की बात करें तो इस ग्राउंड में अभी तक तीन ही मैच हुए हैं जो कि सेम ही ग्राउंड पे हुए। अगर यहाँ पर के रन की बात करें रिसेंट के, तो पहले मैच में दिल्ली ने 223 का टारगेट सेट कर दी थी बेंगलोर की टीम को, एक रन ही बना पाए थे, मैच को लॉस कर गए थे आरसीबी। जबकि एक मैच में इनको पहले बैटिंग करने का मौका मिला, उसमें भी 155 ही रन बना पाई और इसमें ऑल आउट हो गई इनकी टीम। मुंबई आसानी से विन कर गई। जबकि लास्ट वाला देखे होंगे कि ये गुजरात से मैच हुआ था, गुजरात पहले बैटिंग करके 201 रन मार दिए, उस मैच को चेस करने में 190 रन बना पाई और इस मैच को भी लॉस कर गई। तो मैच का देखोगे कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रन बनते हैं, जबकि यूपी भी दो इस टूर्नामेंट में मैच खेले हैं, लेकिन ये डीवाई पाटिल क्रिकेट ग्राउंड में खेले हैं। इनका भी पहला मैच गुजरात से हुआ था जो कि एक सौ उनहत्तर का टारगेट सेट कर दिया था, जिसको विन कर गई थी लास्ट ओवर में 175 रन बना दी थी। जबकि सेकेंड वाला मैच दिल्ली से हुआ था, दिल्ली 211 रन का टारगेट सेट करके दी थी और ये उन एक सौ उनहत्तर रन बना पाई और इस मैच को लॉस कर गई। तो यहाँ पे लोग के फेवरेट यूपी रहेंगे, लेकिन इस मैच को विन कर सकते हैं आरसीबी, क्योंकि इसके प्लेयर के पास ये ग्राउंड का पूरी तरह से नॉलेज हो गया है, इसलिए इनके प्लेयर परफॉर्म कर सकते हैं। खासकर स्मृति मंधाना जो है, अगर वो चल जाते हैं तो फिर ये आसानी से विन कर जाएगी। तो मैं आ गया हूँ टीम पे। टीम से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप अपने मंधना को टीम में लेना चाहते हो तो इसके लिए कहीं ना कहीं खतरा बन सकता है दीप्ति शर्मा, क्योंकि ऑफ ब्रेक बॉलर हैं और इनकी सबसे ज़्यादा कमजोरी है कि आप ये किसी तरह नहीं चल पाती हैं ऑफ ब्रेक बॉलर से। तो हो सकता है कि अगर इनको पावर प्ले में बॉल करा दिया जाता है दीप्ति शर्मा को, तो फिर इनके लिए खतरा रहेगा। लेकिन आपको देखना है, जैसा कि।
जिस तरह पिछले मैच में इस्माइली और सबमानी ओपनिंग बॉलिंग की थी।
इसी तरह अगर सेम करती है तो फिर ये आपके लिए ट्रंप कार्ड हो सकती है और ट्रंप कार्ड में एक बड़ा रिस्पेक्टेबल स्कोरिंग खड़ा भी कर सकती है। तो ग्रैंड लीग में आप चाहें तो कैप्टन ट्राई कर सकते हो, जबकि स्मॉल लीग में भी अगर वाइस कैप्टन के साथ जा रहे हो तो एक तरह से सेफ हो सकती है। लेकिन यहाँ पे आपको लाइनअप में ज़रूर देखना होगा और जो टॉस टाइम में कुछ रिपोर्ट मिलती है कि अगर स्पिनर को सपोर्ट करता है तो फिर आप रिस्क ले सकते हो, फिर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क नहीं लेना है स्मॉल लीग में। तो उसके लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है और ये वीडियो फुल वॉच करना है ताकि आपको कंडीशन समझ में आ जाए। और जो लोग चैनल पे नए आए हैं चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना और भाई को सपोर्ट करने के लिए एक लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आ गया हूँ डायरेक्ट विकेट कीपर में। विकेट कीपर में हेली के साथ ऋचा घोष है, दोनों खेलने वाली है अपने टीम की तरफ से और यहाँ पे हेली ओपनिंग भी करते हुए दिखेगी। ऋचा घोष चौथे नंबर पे बैटिंग करती है। देखा जाए तो रिसेंट फॉर्म दोनों का ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप सेफ खेलना चाहते हो तो दोनों के साथ जा सकते हो। मैं एक के साथ जा रहा हूँ। हेली अभी तक इनका भी रिस्पेक्टेबल कोई भी स्कोर नहीं आया है, लेकिन इस मैच में भी आ सकता है, तो इसलिए मैं अपने साथ रखा हूँ। और मंधना मेरे टीम में रहेगी और नाइट को अपने टीम में रख सकते हो। एस डेविस है। हारिस का देखो, हारिस को पिछले मैच में नहीं खिलाया गया था, इसकी जगह पे वाडिया को खिलाया गया था जो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको देखने को मिला था, लेकिन ये भी परफॉर्म नहीं कर पाई थी। इनको स्पेशल बॉलिंग के लिए लिया गया था, लेकिन एक विकेट निकाली थी, तो इसीलिए इस मैच में भी खेलने का संभावना कम है। लेकिन यहाँ पे आपको हेली के साथ जो इनके ओपनर बैट्समैन हैं सिरावत, सिरावत एक बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। वैसे इनके पास कोई भी इंटरनेशनल मैच के एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन ये अंडर 19 के प्लेयर हैं और बहुत ज़्यादा हिटिंग करते हैं। मान लो कि अगर ये 20 बॉल खेल जाते हैं तो ये आपको 30 से 35-40 रन दे जाएंगे, तो इसलिए आप ग्रैंड लीग में ज़रूर इनको ट्राई करना, लेकिन स्मॉल लीग में आप इनको ड्रॉप करके ही चलो। स्मॉल लीग के लिए सेफ नहीं है, तो लोग आपके किसी भी ओपोनेंट की टीम में नहीं रहेंगे, कोई भी इतना बड़ा रिस्क नहीं लेगा। जबकि नवागीर है, नवागीर को आप देख सकते हैं ये फर्स्ट डाउन बैटिंग करेंगे और जिस तरह से पिछले मैच में हारिस की जगह पे टीएमसी गर्थ को सेकेंड डाउन बैटिंग कराया गया था, वैसे ये बॉलिंग भी कराती हैं और विकेट भी निकाल रही है। बैटिंग में तो सेफ ऑप्शन है ही, तो अगले प्लेयर आप टीएमसी गर्थ के साथ जा सकते हैं। उसके बाद पेरी आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे क्योंकि ये भी आपको फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हुए दिखेगी।
अगला प्लेयर मैं एम सूट को उसी कंडीशन में लूँगा जब देखूँगा कि बेंगलोर अगर चेस करने में जा रही है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग यहाँ पे बहुत ही क्लासिकल बैट्समैन बैटिंग होती है और दोनों परफेक्ट प्लेयर भी है, तो उस कंडीशन में नाइट को मैं ड्रॉप करके नाइट को आ, आप इस मैच में ज़्यादा बॉलिंग करते हुए या ज़्यादा विकेट निकालते हुए नहीं दिखोगे। आप बैटिंग बैटिंग से एक्सपेक्ट करते हो तो अप, अपने टीम में रख सकते हो, ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि उस कंडीशन में तब फिर एम सूट को ड्रॉप करके नाइट को ड्रॉप करके यहाँ पे मैं सीधा आ जाऊँगा यहाँ पे पी पी बॉस के साथ, क्योंकि यूपी में जो बैट्समैन है, जितना भी बैट्समैन है सारे के सारे राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो ये एक ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं और ये इनको अभी तक कोई भी परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला है, तो इसीलिए आपके लिए ये सेफ ऑप्शन रहेंगे। इस मैच में चार ओवर बॉलिंग भी कराते हुए दिखेंगे और इनको विकेट भी मिलने वाला है, तो ये आपको कहीं ना कहीं सेफ ही ऑप्शन रहेंगे, इनको ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना। उसके बाद आप गायकवाड़ की जगह पे आप इस्माइल को ले सकते हो। इस्माइल को तभी लेना जब आप एक्सपेक्ट करते हो कि यूपी के स्टार्टिंग में विकेट गिरेंगे, या तो आप हेली को ड्रॉप कर दो, या आप यहाँ तो मैं ऑलरेडी स्मॉल लीग की टीम में सिरावत को मैं ऑलरेडी ड्रॉप कर रखा हूँ, तो सिरावत से एक्सपेक्ट करता हूँ कि इस स्टार्टिंग में विकेट गिर जाएंगे तो फिर मैं इस्माइल के साथ जाऊँगा, नहीं तो फिर मैं इस्माइल को ड्रॉप करके गायकवाड़ को ही लूँगा। क्योंकि अगर स्मृति मंधाना को देखा जाए, उनको छोड़कर उनके सारे टीम में सारे के सारे राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो इसीलिए दोनों इम्पोर्टेंट हो जाएंगे। अगले प्लेयर जो है बोस आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएंगे। तो तीनों बॉलर ऑर्थोडॉक्स ही हैं क्योंकि दोनों टीम में राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो ये तीनों आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग कहीं भी ड्रॉप नहीं करना है, आपको ड्रॉप करना है तो नाइट को ड्रॉप करो। उसके बाद हारिस इस मैच में खेलने की फिर से संभावना नहीं दिखेगी, अगर दिखती भी है तो इनका बैटिंग ऑर्डर पाँचवें नंबर पे है और ये एक्सपेक्ट करते हो कि स्टार्टिंग में विकेट गिरेंगे तो फिर आप इनको हारिस को ले सकते हो, नहीं तो आप या तो घोष के साथ जाओ या आप थोड़ा सा अगर ग्रैंड लीग में रिस्क लेते हो तो सिरावत के साथ जाओ। तो फिलहाल ये मेरी स्मॉल लीग की इनिशियल टीम है जिसमें मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ और एम सूट को भी ले रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरा ये इनिशियल टीम है स्मॉल लीग की, कैप्टन वाइस कैप्टन देख सकते हो। टीएमसी गर्थ को भी इस मैच में उतना ज़्यादा ओवर नहीं मिलेगा, ये दो प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के फ्लॉप प्लेयर हो सकते हैं।
ग्रैंड लीग में दोनों विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ, आप भी चाहे तो जा सकते हैं, दोनों सेफ ऑप्शन भी है। परफॉर्म ज़्यादातर चांस रहता है इन दोनों का कि दे ही दे, विकेट कीपरिंग करेंगे कहीं ना कहीं से आपको दे ही देंगे। नाइट को ड्रॉप कर दिया हूँ, लिया हूँ और सिरावत आपके लिए एक तरह से देखा जाए ग्रैंड लीग के पंटर पिक बन सकते हैं। सिरावत को लेते हैं तो आप इस्माइल को लेने का रिस्क नहीं ले लेना। अगर हाँ, अगर लेते भी हैं तो ये मानकर चलना कि ये इस स्टार्टिंग में विकेट नहीं गिराएंगे, डेथ में बॉलिंग करती हैं, डेथ में करती हैं तो ये विकेट आपको निकाल कर देंगे, तो उस कंडीशन में आप ले सकते हो। नहीं तो आप ड्रॉप करके या ये भी कर सकते हो कि सिरावत की जगह पे नगवीर को ले सकते हो और आप इस्माइल को ट्राई कर सकते हो। तो ये आप जो कि बहुत हद तक यूनिक टीम है, आपको रैंक ठीक ठाक दिला सकता है अगर कंडीशन के हिसाब से काम करता है तो। और ये तभी काम करेगा जब आप फाइनल टॉस जो होंगे उस टाइम पिच रिपोर्ट आती है उसको समझोगे, क्योंकि मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, एक परफॉर्म के हिसाब से वीडियो बना रहा हूँ जिस तरह से प्लेयर परफॉर्म करते हैं। लेकिन टीम का रोटेशन तब होता है जब pitch report, final pitch report मालूम होता है, क्योंकि आपको भी मालूम है कि एक ग्राउंड पे कई तरह के स्कोर खड़ा हो जाते हैं, कभी-कभी बड़ा स्कोर बनते बनते लो स्कोरिंग मैच भी हो जाती है, तो वह उसको मानकर भी आप टीम बनाना, क्योंकि यार ह्यूमन मैच में जिस तरह से 200 प्लस रन बन रहे हैं तो ये आपको कहीं ना कहीं ए, को किसी न किसी मैच में एकदम काफ़ी लो स्कोर मैच देखने को मिलेगा। अगर लो स्कोर को मानकर आप टीम बना रहे हो तो आपका टीम टॉप कर सकती है। तो आप अगर रिस्क लेते हो तो आप इस तरह का टीम ज़रूर बनाना। बाकी फाइनल टीम के लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लो और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और फर्स्ट कमेंट में पिनअप कर दिया हूँ, जहां आपको मिल जाएगा टेलीग्राम का लिंक, तो वहां ज़रूर ज्वाइन होना, जहां आपको फाइनल ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम मिलेगी। Okay, thank you.